हेलो फ्रेंड्स, Prisha Ki Pathshala में मैं जूली आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम पढ़ेंगे क्लास 4 NCERT Hindi पाठ 2, जैसा सवाल वैसा जवाब। तो चलिए बच्चों, इस कहानी को पढ़ते हैं और इसका अर्थ समझते हैं। जैसा सवाल वैसा जवाब। बादशाह अकबर अपने मंत्री बीरबल को बहुत पसंद करता था। बीरबल की बुद्धि के आगे बड़े बड़ों की भी कुछ नहीं चल पाती थी। इसी कारण कुछ दरबारी बीरबल से जलते थे। वे बीरबल को मुसीबत में फंसाने के तरीके सोचते रहते थे। बच्चों, इसमें कहा गया है कि बादशाह अकबर होते हैं, उनके मंत्री होते हैं कौन? बीरबल। और जो बादशाह अकबर होते हैं वो अपने मंत्री बीरबल को बहुत पसंद करते हैं, क्योंकि जो बीरबल है उनकी बुद्धि के आगे बड़े बड़ों की कुछ भी नहीं चल पाती है, वो बहुत ही बुद्धिमान हैं। इसी कारण से क्या होता है कि जो दरबार में और भी लोग होते हैं, कुछ दरबारी, वो बीरबल से क्या करते हैं, वो जलते हैं, क्योंकि बादशाह अकबर उन्हें बहुत पसंद करते हैं बुद्धि के कारण। और वो जो कुछ दरबारी होते हैं वो हमेशा ये सोचते रहते हैं कि जो बीरबल है कब कैसे मुसीबत में फंस जाए, ताकि जो बादशाह है उनके नज़रों में वो गिर सके। चलिए आगे बढ़ते हैं। अकबर के एक खास दरबारी ख्वाजा सारा को अपनी विद्या और बुद्धि पर बहुत अभिमान था। बीरबल को तो वो अपने सामने निरा बालक और मूर्ख समझते थे, लेकिन अपने ही मानने से कुछ होता नहीं। दरबार में बीरबल की ही तूती बोलती और ख्वाजा साहब की बात ऐसी लगती थी जैसे नक्कर खाने में तूती की आवाज़। ख्वाजा साहब की चलती तो वे बीरबल को हिंदुस्तान से निकलवा देते, लेकिन निकलवाते कैसे? अब इन पंक्तियों में कहा गया है कि बादशाह अकबर के दरबारियों में से एक दरबारी जो हैं वो बहुत ही खास हैं। उन्हें अपनी बुद्धि और विद्या पर बहुत अभिमान है। उन्हें बहुत ज़्यादा घमंड है कि मैं बहुत ज़्यादा बुद्धिमान और मेरे में बहुत ही ज़्यादा विद्या भरी हुई है। और वो कौन है? वो हैं ख्वाजा सारा। और वो क्या करते हैं, वो अपने आगे जो बीरबल हैं उन्हें तो कुछ नहीं समझते, उन्हें निराबालक, मतलब उन्हें बच्चों आप कह सकते हो कि वो अपने आगे जो बीरबल को बिल्कुल छोटा बालक समझते हैं जिसे कुछ नहीं पता। वे समझते हैं कि वो मूर्ख है और मैं ही सबसे ज़्यादा बुद्धिमान हूँ। लेकिन उनके सोचने से क्या होता है? उनके सोचने से तो कुछ नहीं होता। अगर हम अपने आप को बुद्धिमान या विद्या से पूर्ण समझने लगे तो ये ज़रूरी नहीं हम बुद्धिमान हैं जब तक कि दूसरे को ना लगे। पर जो बीरबल थे उनकी तो दरबार में तूती बोलती थी, उन्हें तो सब कोई पसंद करता था उनके बुद्धि के कारण। और जो ख्वाजा सारा थे उनकी बात तो दरबार में ऐसी लगती थी जैसे नक्कर खाने में तूती की आवाज़। मतलब नक्कर खाने में तूती की आवाज़ का अर्थ है बड़े लोगों के बीच छोटे की बातों को कौन सुनता है। हिंदी लोकोक्ति नक्खरखाने में तूती की आवाज़ का वाक्य में प्रयोग हुआ है। और ख्वाजा सारा की अगर चलती तो वो बीरबल को हिंदुस्तान से बाहर निकलवा देते, लेकिन कैसे निकालते, क्योंकि हर जगह बीरबल को, बादशाह भी बीरबल को पसंद करते थे और दरबार में जो है वो भी बीरबल की बातों को हर कोई सुनता था और उसे पसंद करता था। आगे देखिए, एक दिन ख्वाजा ने बीरबल को मूर्ख साबित करने के लिए बहुत सोच विचार कर कुछ मुश्किल प्रश्न सोच लिए। उन्हें विश्वास था कि बादशाह के इन प्रश्नों को सुनकर बीरबल के छक्के छूट जाएंगे और वो लाख कोशिश करके भी संतोषजनक उत्तर नहीं दे पाएगा। फिर बादशाह मान लेगा कि ख्वाजा सारा के आगे बीरबल कुछ नहीं है। अब क्या होता है बच्चों कि जो ख्वाजा सारा है वो एक दिन बहुत ही सोच विचार कर कुछ प्रश्न बनाते हैं बीरबल के लिए और उन्हें लगता है कि वो इतने मुश्किल प्रश्न हैं कि उसका संतोषजनक जो उत्तर है वो बीरबल नहीं दे पाएगा, चाहे वो कितनी भी कोशिश कर ले। और इससे क्या होगा कि बादशाह अकबर को लगेगा कि बीरबल जो है वो ख्वाजा सारा के आगे कुछ नहीं है, जो भी है वो ख्वाजा सारा ही है और ख्वाजा सारा बहुत ज़्यादा बुद्धिमान है। ख्वाजा साहब अचकन पगड़ी पहनकर दाढ़ी सहलाते हुए अकबर के पास पहुँचे और सिर झुकाकर बोले, बीरबल बड़ा बुद्धिमान बनता है, आप भी उसकी लंबी चौड़ी बातों में धोखे में आ जाते हैं। मैं चाहता हूँ कि आप मेरे 3 सवालों के जवाब पूछकर उसके दिमाग की गहराई नाप लें, उस नकली अकल बहादुर की कलई खुल जाएगी। अब क्या होता है कि ख्वाजा सारा उन प्रश्नों को लेकर जो उन्होंने प्रश्न बीरबल के लिए तैयार किए थे उनको लेकर बादशाह अकबर के पास पहुंचते हैं और उनसे सिर झुकाकर बोलते हैं कि बीरबल जो है वो बहुत ही ज़्यादा अपने आप में बुद्धिमान बनता है और आप भी उसकी गोल मटोल लंबी चौड़ी बातों में धोखे से आ जाते हैं। और ख्वाजा सारा बोलते हैं कि मैं चाहता हूं कि आप इन सवालों को बीरबल से पूछें और उसके दिमाग की गहराई नाप लें, मतलब कि वो कितना बुद्धिमान है। और इससे क्या होगा कि वो जो नकली बहादुर बनने की कोशिश करता है, बुद्धिमान बनने की कोशिश करता है, तो उसकी जो है पोल पट्टी खुल जाएगी। ख्वाजा के अनुरोध करने पर अकबर ने बीरबल को बुलाया और उसने कहा, बीरबल परम ज्ञानी ख्वाजा साहब तुमसे 3 प्रश्न पूछना चाहते हैं, क्या तुम उनके उत्तर दे सकते हो? अब क्या होता है कि जो बादशाह होते हैं वो बीरबल को बुलाते हैं दरबार में और वो बीरबल से पूछते हैं कि ख्वाजा सारा जो है वो तुम्हारे लिए कुछ प्रश्न लेकर आए हैं, क्या तुम उनके प्रश्नों का उत्तर देना चाहोगे? बीरबल बोले, जहाँपनाह ज़रूर दूंगा, खुशी से पूछें। और इसी के साथ बीरबल जो है वो खुशी से बोलते हैं कि जहाँपनाह मैं ज़रूर उन प्रश्नों का उत्तर देना चाहूँगा। ख्वाजा साहब ने अपने तीनों सवाल लिखकर बादशाह को दे दिए। अकबर ने बीरबल से ख्वाजा का पहला प्रश्न पूछा, संसार का केंद्र कहाँ है? बीरबल ने तुरंत ज़मीन पर अपनी छड़ी गाड़कर उत्तर दिया, यही स्थान चारों ओर से दुनिया के बीचों बीच पड़ता है। यदि ख्वाजा साहब को विश्वास ना हो तो वे फीते से सारी दुनिया को नाप कर दिखा दें कि मेरी बात गलत है। अब क्या होता है कि ख्वाजा साहब अपने तीनों प्रश्न लिखकर बादशाह अकबर को दे देते हैं और जो बादशाह अकबर हैं वो बीरबल से पहला प्रश्न पूछते हैं। पहला प्रश्न यह होता है कि संसार का केंद्र कहाँ है, और बीरबल तुरंत ही झट से उसका जवाब देते हैं। उनके पास एक छड़ी होती है, उस छड़ी को वो वहीं बीचों बीच गाड़ देते हैं और कहते हैं कि यही संसार का केंद्र है। यदि ख्वाजा साहब को विश्वास नहीं होता है तो फीते से दुनिया को नाप ले कि और मुझे गलत साबित कर दें। अकबर ने दूसरा प्रश्न किया, आकाश में कितने तारे हैं? बीरबल ने एक भेड़ मंगवाकर कहा, इस भेड़ के शरीर पर जितने बाल हैं उतने ही तारे आकाश में हैं। और दूसरा प्रश्न था, आकाश में कितने तारे हैं? तो बीरबल ने उसका प्रश्न का उत्तर दिया। उन्होंने एक भेड़ मंगवाई और कहा कि इस भेड़ के शरीर पे जितने बाल हैं उतने ही आसमान में तारे हैं। ख्वाजा साहब को इसमें संदेह हो तो वे बालों को गिनकर तारों की संख्या की तुलना कर ले। और इसी के साथ बीरबल ने कहा कि अगर उन्हें कोई संदेह है, उन्हें लगता है कि नहीं आसमान में इतने तारे नहीं हैं, तो वो भेड़ के बालों को गिनकर और आसमान में जितने भी तारे गिनकर तारों की संख्या से तुलना कर लें। अब अकबर ने तीसरा सवाल किया, संसार की आबादी कितनी है? बीरबल ने कहा, जापना, संसार की आबादी पल पल पर घटती बढ़ती रहती है, क्योंकि हर पल लोगों का मरना जीना लगा रहता है। इसीलिए सभी लोगों को एक जगह इकट्ठा किया जाए तभी उनको गिनकर ठीक ठीक संख्या बताई जा सकती है। अब जो है वो तीसरा प्रश्न अकबर पूछते हैं बीरबल से कि संसार की कुल आबादी कितनी है, और बीरबल उस प्रश्न का उत्तर देते हुए अकबर से कहते हैं कि जापना, संसार की आबादी हर पल घटती बढ़ती रहती है, क्योंकि लोगों का जीना मरना लगा रहता है। कहीं पर लोगों का मरना होता है और कहीं बच्चों का जन्म होता है। इसलिए जब लोगों को एक साथ एक जगह पर इकट्ठा किया जाएगा तभी ठीक ठीक संख्या का पता चलेगा कि संसार की कुल आबादी कितनी है। बादशाह तो बीरबल के उत्तरों से संतुष्ट हो गए, लेकिन ख्वाजा साहब नाक भौं सिकोड़कर बोले, ऐसे गोलमोल जवाबों से काम नहीं चलेगा जनाब। बीरबल बोले, ऐसे सवालों के ऐसे ही जवाब होते हैं, पहले मेरे जवाबों को गलत साबित कीजिए तब आगे बढ़िएगा। अब क्या होता है कि बादशाह अकबर बीरबल के दिए हुए उत्तर से संतुष्ट हो जाते हैं, लेकिन ख्वाजा साहब नाक मुँह सिकुड़ते रहते हैं, वो उसके उत्तर से संतुष्ट नहीं होते कि ऐसे गोलमोल जवाबों से काम नहीं चलेगा, आप संतुष्टजनक उत्तर दीजिए। पर बीरबल जो होते हैं वो कहते हैं कि जैसे आपके प्रश्न थे उसके हिसाब से मैंने वैसा ही जवाब दिया है। अगर आपको मेरे उत्तर गलत लगते हैं तो आप इसे सिद्ध कीजिए, उसके बाद मुझसे आकर बात कीजिए। ख्वाजा साहब से फिर कुछ बोलते नहीं बना और इस तरह ख्वाजा साहब चुप हो गए और उन्होंने फिर दोबारा बीरबल से कुछ नहीं पूछा। तो बच्चों, ये थी कहानी जैसा सवाल वैसा जवाब। और बच्चों, इस कहानी का उद्देश्य यह है कि स्वयं को अत्यधिक बुद्धिमान समझकर दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। सदा दूसरे के गुणों का आदर और उसका सम्मान करना चाहिए। तो बच्चों, आपको ये कहानी अच्छी लगी हो, समझ में आई हो तो आप इसे प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.